दोस्तों, आज की इस video में हम Satya ki Jeet खंड काव्य की कथा वस्तु जानेंगे। Satya ki Jeet खंड काव्य की कथा द्रौपदी के चीरहरण के संबंध से है। इसकी कथा संक्षेप में इस प्रकार है। जब दुर्योधन पांडवों को द्यूत क्रीड़ा यानी कि जुआ खेलने के लिए आमंत्रित करता है तो पांडव निमंत्रण स्वीकार कर लेते हैं और सब कुछ हार जाने के पश्चात वे द्रौपदी को भी हार जाते हैं। इस पर कौरव भारी सभा में द्रौपदी को वस्त्रहीन करके उसको अपमानित करना चाहते हैं। तब दुशासन राजमहल से द्रौपदी को उसके बाल पकड़कर खींचते हुए भरी सभा में लाता है। द्रौपदी को यह अपमान सहन नहीं होता है। इस पर युधिष्ठिर अपना सर्वस्व हार चुके हैं तो मुझे दांव पर लगाने का उन्हें क्या अधिकार रह गया है। द्रौपदी के इस तर्क से सभी सभासद प्रभावित होते हैं। वे कहती हैं, सरल हृदय वाले युधिष्ठिर कौरवों की कुटिल चालों में आकर चले गए हैं। जब दुशासन चीर हरण के लिए द्रौपदी का चीर खींचने के लिए हाथ आगे बढ़ाता है तो द्रौपदी रौद्र रूप धारण कर लेती हैं। उसके रौद्र रूप को देखकर दुशासन उनके वस्त्र को खींचने में स्वयं को असमर्थ पाता है। सभी सभासद कौरवों की निंदा और द्रौपदी के न्यायपूर्ण पक्ष का समर्थन करते हैं। वे कहते हैं, यदि पांडवों के होते हुए इस अन्याय को रोका नहीं गया तो इसका परिणाम बहुत बुरा होगा। अंत में धृतराष्ट्र उठते हैं और द्रौपदी के सत्य, न्याय, धर्म और प्रतिष्ठा का समर्थन करते हैं और दुर्योधन को पांडवों को मुक्त करने तथा उनका राज्य लौटाने का आदेश देते हैं। वे पांडवों की कल्याण कामना करते हुए द्रौपदी के विचारों को उचित ठहराते हैं। निष्कर्ष में कहा जाता है कि इस कथा को युग के अनुकूल बनाकर नारी के सम्मान करने की रक्षा करने के संकल्प को दोहराया है। तो दोस्तों, यह थी Satya ki Jeet खंडकाव्य की कथा वस्तु। दोस्तों, video अच्छी लगी हो तो video को लाइक kijiega, channel को सब्सक्राइब kijiega। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।